अगर आप यह जानना चाहते हैं कि Curtain Software को फ्री में कैसे यूज करें या यह कहलो कि इसे फ्री में एक्टिवेट कैसे करें तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा So, without further wasting any more time, let's get started So guys, video start करने से पहले मैं आपको अपता दूँ है Curtain Software एक fully paid software है तो हम इसे freely activate नहीं कर सकते हैं पर मेरे पास एक simple trick है इसे कैसे यूज कर सकते हैं free में So guys, simple trick यह है कि हम Curtain Software के 30 years trial को ही वापिस यूज कर सकते हैं दूबारा से So, इस trick को कैसे apply करना मैं आपको इस वीडियो में आगे समझाता हूँ So guys, हम Curtain Software का on कर लेते हैं search menu में जाके Open कर लेंगे इसे तो हमारे पास अपना software open हो जाएगा फिर इस पर मैसेज आएगा हमारे प्रोड़क्ट की या इंटर प्रोड़क्ट की फिर 30 days trial हमें इसको apply करना है इससे पहले हमें Chrome browser on करना है फिर हमें type करना है 10 minute mail फिर आपको एक website डूण लेनी है कोई सी 10 minute mail की उस पर जाके हमें हमें mail मिल जाएगी है उस mail को copy कर लेंगे हम copy करके फिर जो हमारे curtains में हमारी start 30 days trial है उस पर click करेंगे फिर उस पर email को उज़र पेस्ट कर देंगे उस पर email column में पेस्ट कर देंगे फिर continue करेंगे तो message send हो गया है curtains की तरफ से हमें फिर उस mail में चेक करेंगे हमारे जो temporary email है उसको open कर लेंगे हम फिर यहां पर इसको activate कर लेंगे activate 30 days trial को फिर जैसे हम इस पर करेंगे click तो हमारी curtain software activate हो जाएगा 30 days free trial के लिए आप देख सकते हैं Curtain trial validation successful इस अग कर लेंगे अब इसे तो आप देख सकते हैं हमारा curtain software अच्छे activate हो चुका है अब बात आती है 30 days trial end होने के बाद इसे कैसे activate करें आपको यही 30 days trial वाला pop-up message आएगा and then आप इस process को दुबारा repeat करके फिर से 30 days trial ले सकते हैं तो गाइस यह थी एक simple से trick जिससे आप curtain software को freely कैसे use कर सकते हैं वीडियो इंट्रेस्टिंग लगाओ तो like करें और more information के लिए comment जरूर करें और इस type के content के लिए channel को जरूर subscribe करें